अच्छा खाइए, अच्छा बोलिए, अच्छा सोचिए, बाकी सब गोविंद पर छोड़िए। जी हाँ, स्वागत अभिनंदन करती हूँ मैं अपने रसोई में, जहाँ स्वाद दिल तक जाता है। आज हम बनाएँगे एक मस्त मज़ेदार सी एक ब्रेकफास्ट रेसिपी, जिसमें बनाएँगे चिल्ला, लेकिन स्टफ़ चिल्ला बनेगा। इसे मैक्सिकन स्टफिंग के साथ बनाएँगे। बड़ा शानदार और स्वाद से लाजवाब ये चिल्ला है और आपको बहुत बहुत पसंद आएगा। एक बार रेगुलर मूंग दाल से बनने वाले उस अल्ट्रा चिल्ले को छोड़कर ना ये वाला आप ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। आइए शुरू करते हैं। तो इसके लिए एक बड़ी कटोरी मूंग की दाल को ना रात भर पानी में भिगोकर सोक कर दिया गया है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी फूल चुकी है, ये बड़ी मॉइस्ट हो चुकी है, नम हो चुकी है, सॉफ्ट हो चुकी है। अब इस स्टेज पर ना इसे ग्राइंड करेंगे और इसे अच्छा सा ना पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। अब इस पेस्ट को अगर मसालेदार रखना है तो आप बहुत सारे मसाले इसमें डाल सकते हो। मुझे बिल्कुल सिंपल रखना था तो मैंने इसमें नमक और हींग डाला है। अब इसमें नमक और हींग डालकर ना अच्छे से हम इसे फेंट लेंगे। तो आप देख सकते हो ना हमारी पेस्ट की जो कंसिस्टेंसी ना बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं है, कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। तो देखिए हमारा पेस्ट ना बिल्कुल रेडी है, इसे साइड में रख देंगे। अब इस चिल्ले के लिए ना एक अच्छी सी मैक्सिकन स्टफिंग बनाएंगे, जिसके लिए सिर्फ एक चम्मच olive oil पैन में डालेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा प्याज, जो आजकल सर्दियाँ शुरू हो गई है तो बाज़ार में ना आसानी से अवेलेबल है। अगर ये नहीं मिले ना तो आप नॉर्मल प्याज भी कट करके डाल सकते हो। मुझे ये पसंद था तो मैंने ये डाला। हल्का सा इसे स्टिर फ्राई करेंगे। इसके बाद ना लंबी लंबी कटी कटी शिमला मिर्च है ना वो डाल देंगे और इसे भी हाई फ्लेम पर सौटे करेंगे। याद रहे सब्जियों का जो क्रंच है ना वो बरकरार रखना चाहिए। इसे इसे हाई फ्लेम पर लगभग दो मिनट तक फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें पनीर के क्यूब्स है ना अच्छे से काट कर डाल देंगे और इसमें सीजनिंग के डालेंगे नमक, एक चम्मच मिक्स हर्ब्स, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और दो चम्मच Schwuan chutney डालेंगे। अब इन सारी सामग्रियों को ना अच्छे से मिक्सअप करेंगे और ये सभी चीज़ें ना, ये सारी प्रोसेस जो है वो हाई फ्लेम पे करेंगे। फ्लेम कम ना करें और सब्जियों को पूरा ना पकने दें, क्रंच बना रहे। तो आप देख सकते हो हमारी स्टफिंग ना अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब गैस को बंद कर देंगे। ये स्टफिंग ना बड़ी मज़ेदार होती है। आइए अब चिल्ला बनाते हैं। तो चिल्ला बनाने के लिए जो मूंग दाल का बैटर हमने रेडी किया था ना, उससे एक बड़ी कड़छी मूंग दाल का पेस्ट लेंगे और दिखाए अनुसार गोल गोल घुमाते हुए ना चिल्ला बना लेंगे। चिल्ला ना तो बहुत मोटा बनाना है और ना ही पतला बनाना है। तो दिखाए अनुसार कुछ इस तरीके से आप चिल्ला बना लें और जब वो नीचे से ब्राउन दिखने लगे ना, जब अच्छे से सिक जाए तो हमारी बनाई गई स्टफिंग इसमें ऐड कर दें, एक चम्मच दो चम्मच जितना आप खाना चाहें। साथ ही ऊपर चीज़ का एक स्लाइस रखेंगे, आप चाहें तो चीज़ कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मेरे पास स्लाइस था तो मैंने ये डाला है। अब चिल्ले को अच्छे से फोल्ड कर लें और एक टूथपिक की सहायता से ना इसे पैक कर दें कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब हमारा चिल्ला बिल्कुल रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी, कितना करारा हमारा मज़ेदार सा चिल्ला रेडी हुआ है।
मूंग दाल का ये चिल्ला ना बहुत बहुत tasty बनता है। रेगुलर मूंग की दाल की चिल्ला खा के ना बोर हो गए हैं ना तो एक ही डिफरेंट टाइप ऑफ स्टफिंग के साथ ये चिल्ला आप ट्राई कीजिएगा, आपका दिन बन जाएगा। और अगर शुरुआत इस नाश्ते के साथ होना तो कहना ही क्या। तो एक बार ना मेरे कहने से, सिर्फ मेरे कहने से एक बार ये ब्रेकफास्ट में ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके सब सब फ़ैन हो जाएंगे। अच्छा चलती हूँ, सायोनारा, अपना ध्यान रखिएगा, बाय।